बड़ी जानकारी के साथ बुलेटिन की शुरुआत करने हम जा रहे हैं। एक बड़ी खबर सामने आ रही है। संसद हमले की बरसी पर लोकसभा की सुरक्षा में बड़ी चूक, सुरक्षा घेरा तोड़कर विजिटर गैलरी से कूदे दो शख्स। लोकसभा में गैस जैसी सामग्री फेंकने की भी जानकारी है, तस्वीरों में भी दिखाई दिया है। तस्वीरें आप देख सकते हैं। दोनों शख्सों को हिरासत में लिया गया है, दोनों शख्स हिरासत में और अभी फिलहाल सख्ती के साथ इनसे पूछताछ की जा रही है। लोकसभा में गैस जैसे सामग्री फेंकने की भी जानकारी सामने आई। दोनों शख्सों को हिरासत में ले लिया गया है। दोनों शख्स अब हिरासत में, पूछताछ होगी आखिर कैसे दर्शक दीर्घा से ये कूद गए और दर्शक दीर्घा में इनका पहुंचना भी एक बहुत बड़ा सवाल खड़ा करता है सुरक्षा पैरामीटर्स पर, सिक्योरिटी पैरामीटर्स पर, क्योंकि तीन से पांच लेयर तक की सुरक्षा को फांद कर ये कैसे दर्शक दीर्घा में पहुंचे, रिकमेंडेशन किसकी थी, कौन ये लोग थे, क्या इनकी मंशा थी, इनके निशाने पर कौन था, ये अंदर दाखिल कैसे हुए, सिक्योरिटी लेयर्स को इन्होंने क्रॉस कैसे किया, ये तमाम सवाल खड़े होते हैं। संसद हमले की बरसी पर लोकसभा की सुरक्षा में बड़ी चूक देखने को मिली है और बड़ी चूक ये देखने को मिली कि दो शख्स आखिर कैसे संसद में लोकसभा के दर्शक दीर्घा से कूद कर दाखिल होते हैं, फिर इस तरीके से उड़दंग मचाते हैं। तीन तस्वीरें आप देख रहे हैं अपनी टीवी स्क्रीन पर। इसमें देखा जा सकता है कि संसद के अंदर भी और बाहर भी आज इसी तरीके की तस्वीर देखने को मिली। बाहर भी चूक हुई सुरक्षा में, अंदर भी चूक हुई। विजिटर गैलरी से कूदे दर्शक दीर्घा से शख्स और लोकसभा की कार्रवाई को स्थगित करना पड़ा। गैस जैसे सामग्री फेंकी गई और हिरासत में फिलहाल ये दोनों शख्स ले लिए गए हैं। एक महिला है, एक युवक है, महाराष्ट्र का युवक है और जो महिला है वो हिसार की बताई गई। अब देखने की बात यह होगी कि कार्रवाई क्या होती है, कितनी सख्त होती है, आखिर कैसे ये लोकसभा में घुस गए सिक्योरिटी पैरामीटर्स को क्रॉस करते हुए, बड़ा सवाल है। अब सांसदों का क्या कहना है वो सुनवाते हैं।
लोग यहाँ पे आते हैं, विजिटर्स हो चाहे रिपोर्टर्स हो, because we don't know कि uh, किसी के टैग्स नहीं है रिपोर्टर्स के, so everybody is like you know एक दूसरे से टकराते हुए जाते हैं। तो I think so government को ध्यान देना चाहिए इस बात। I think it's a complete security lapse and कुछ भी हो सकता था हाउस के अंदर आज। एंड मोर ओवर जहाँ पे हम खड़े हैं यहाँ पे प्रॉपर पहुंच भी नहीं है।
सदन के अंदर उतर गए और हाथ में कुछ थी, उसे भारी भड़का मतलब गैस निकलते थे और थोड़ा मतलब सदन के अंदर हमारे सारे एमपी जितने साथी हैं वो पकड़ लिए दोनों को, कोई सिक्योरिटी वाले नहीं, सारे एमपी उनको पकड़ लिए। तो उसके बाद सिक्योरिटी फोर्स भी उनको बाहर निकल गए थे, निकल के निक, निकाले।
बाकी तो दो बजे तक सदन अभी बंद है, एडजर्नमेंट कर दिए गए हैं। लेकिन देखने की बात यह है कि आज सुबह हम सब मिलकर हमारी ये सदन की जो हमला हुई थी 2001 साल में, उन शहीदों को आज हम याद किए, पुष्पार्पण किए और आज ही नया सदन में इस तरीके की हमला हुई। हमला मतलब जो भी हो, लेकिन ये तो मुझे लगता है कि चूक तो है कहीं ना कहीं, चूक तो हुई, बिल्कुल चूक हुई, हमारे सुरक्षा व्यवस्था में चूक तो है।
सिक्योरिटी में
तो नया पार्लियामेंट में भी कुछ ऐसा हो गया।
की जाती है।
तो वहीं ये बड़ी जानकारी सामने आ रही है, संसद भवन में जो ये आज सुरक्षा में चूक देखने को मिली, ये अपने आप में एक बहुत बड़ा सवाल खड़ा करती है, आखिर कैसे ये चूक हो गई। अमित तिवारी हमारे साथ पॉलिटिकल एडिटर जुड़ चुके हैं लाइव, ज्यादा जानकारी के साथ बातचीत के लिए। अमित तिवारी, देखिए लोकसभा की सुरक्षा में चूक आज पूरी दुनिया भर की हेडलाइंस भी बन चुकी है, क्योंकि भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र और लोकतांत्रिक भवन में इस तरीके से सुरक्षा में चूक जाहिर सी बात है एक प्रश्न चिन्ह खड़ा कर देती है सुरक्षा पैरामीटर्स पर भी और जो सुरक्षा के लिए जिम्मेदार है उन पर भी।
बिल्कुल बसंत, आपका कहना दुरुस्त है कि दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र का जो पवित्र मंदिर अगर बात करें तो वो देश की संसद है और ऐसे संसद पर आज इस प्रकार की सुरक्षा में चूक हुई वो एक आपराधिक लापरवाही है और इसके लिए जो जिम्मेवार जो लोग हैं उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी, ऐसी उम्मीद है।
हाँ। बिल्कुल
और सबसे अहम बात यही है कि पुरानी संसद पर हमला हुआ था, देखिए तेरह दिसंबर 2001 को, ठीक उसके 22 साल बाद यानी उसकी 22वीं बरसी है और उस 22वीं बरसी पर हम जो लोग, जो जवान हमारे शहीद हुए थे, करीब जो नौ जो लोग शहीद हुए थे, उसमें उनकी जो शहादत को हम नमन करते हैं, उनकी उनकी याद करते हैं, उनकी पुण्यतिथि पर हमेशा।
जी बिल्कुल बिल्कुल
और पांच आतंकियों को उस समय मार गिराया गया था और अफजल गुरु जैसे जो लोग इसमें शामिल थे उन्हें फांसी पर लटका दिया गया था। ठीक उस हमले की देखिए बाईसवीं बरसी पर इस प्रकार की जो घटना होना, वो वारदात होना, वो अपने आप में चिंतनीय है। और सबसे अहम बात और भी है, खालिस्तानी आतंकी जो कनाडा और अमेरिका से अपना नेटवर्क चलाता है गुरबंत सिंह पन्नू, उसकी ओर से भी एक धमकी दी गई थी कि वे तेरह दिसंबर 2001 को जो रिपीट करेंगे और 2000 जो अब तेरह दिसंबर आएगी उससे पहले एक बड़ी वारदात को या तेरह दिसंबर वाले दिन संसद पर हमला करेंगे।
बिल्कुल।
इस प्रकार की धमकी जो है वो अफजल गुरु के पोस्टर के साथ जो है गुरवंत पन्नू ने दी थी, जिसके बाद जो है सुरक्षा तगड़ी होनी चाहिए थी, लेकिन तगड़ी होने की बजाय में कहीं ना कहीं चूक हुई है। जो फाइव लेयर ट्रिपल लेयर जो सिक्योरिटी सिस्टम होता है वो कहीं ना कहीं धराशायी यहां नजर आ रहा है। पुरानी संसद पर हमले की बाईसवीं बरसी पर नए संसद भवन में कैसे जो लोग प्रवेश कर जाते हैं। और देखिए यह एक दो नहीं, दो लोग अंदर हैं, दो लोग बाहर हैं, जिनमें एक महिला है।
जी।
हालांकि वो अभी हिसार की बताई जा रही है नीलम, लेकिन अभी उसकी पुख्ता जानकारी नहीं है कि वो उसका आधार कार्ड फेक है या क्या है।
हाँ।
वो भी तमाम जांच के पहलू हैं, क्योंकि दो लोग जो बाहर से हंगामा कर रहे थे उन्होंने भी पीली कोई धुआं जैसी चीज छोड़ी थी।
बिल्कुल जांच का पहलू तो है ही, अब देखने की बात यह होगी कितनी सख्ती से पूछताछ होती है अमित, ये भी देखने की बात है। फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी आपने रखी दर्शकों के सामने। तो वहीं अब ये बड़ी जानकारी सामने आई है कि एक महिला हिसार की बताई गई। फिलहाल अभी जांच होगी कि क्या हिसार की ही रहने वाली है या फिर कोई फेक आईडी कार्ड ये रहा। अब लेकिन सवाल ये उठता है आखिर कैसे दाखिल हो गए लोकसभा में ये लोग इतनी सिक्योरिटी पैरामीटर्स को पार करते हुए।